आसलाम अलेकुम यहर्ज, मैं मैं अशाकर दी और आज हमारा टॉपिक है फस्ट विचिस्टी इस्टी इस प्रिट्री कंट्रोर रेक्शन्स, स्पिट्री कंट्रोर रेक्शन्स को परिसाइक्लिक रेक्शन भी कहा जाता है, इसकी अगर डैफिनिशन पर अगर हम घौर करें, पोलर और रेडिकल पाथवे, और नौट अफेक्टेट बाइपोलर शॉल्वेंट्स, रेडिकल इनिशेटर और अदर कैटलिस्ट, यह वो रेक्शन्स है, जिन में कोई यह जैसे पोलर सॉल्वेंट्स, पॉलारिटी होती है, पॉस्टिव है, नेग्टिव को अट्रक्ट क नहीं होती है, यह कोई कंसिडरेशन नहीं होती है, यह रेक्शन इस तरह होती है, कोई रेडिकल भी इन्वार्व नहीं होता, वो भी एफेक्ट नहीं करती है, और इसमें कोई भी इंटरमीडियेट भी मदूद नहीं है, there is no intermediate involved here, it just, it involves just a transition state, इसके अंदर सिर्फ एक transition state involved हो बैस, next है, reaction, for example, deals are the reaction, deals are the reaction, deals are the reaction, आप बेस्तर जानते होंगे, it involves diene and dienofoil and then we get product, product में एक transition state दिखाईगी है, जो के एक cyclic है, cyclic transition state, transition state is a cyclic and here only pi electrons are involved in new bond and product formation, यहाँ पर सिर्फ transition state, जो वो cyclic है, I have told you, और इसके अंदर यह जो reactions है, जने deals are the, sorry, paracyclic reaction, symmetric control reactions कहते हैं, इनके अंदर सिर्फ just movement होती है, pi electrons की, और वो pi electrons move करते हैं, और cyclic product बनाते हैं, इसके इनको cyclo addition reaction भी कह सकते हैं, cyclo addition means cyclic cycle बनने का अमल जो होगा, जैसे कि यह deals are the reaction है, इसके अंदर pi electrons move करते हैं, और then new bond बनाते हैं, और new product formation होती है, इस तरह कि जो reactions हैं, उनको हम कहते हैं, deals are the, sorry, paracyclic reactions, are symmetry control reactions, जैसे कि अभी हमने कहा है, कि यह जो है, paracyclic reactions, यह effect नहीं होते, polarity से, या कोई radical initiator से, तो यह affected होते किस तरह हैं, तो यह जो factors इन पे हैं, जो effect करते हैं, वो है, paracyclic reactions are influenced by, paracyclic reactions are influenced thermally or photocamily, thermally mean heat, जब हम heat करें, तो reactions effect हो सकते हैं, या फिर हम सूरज की रोशनी के मुझूदगी में, sunlight के मुझूदगी में, जब हम reactions करते हैं, तो उस वक्त भी training आ सकती है, अब बात है, कुछ reactions ऐसे होते हैं, some reactions are like that, they are influenced only by photocamily, and not thermally, and some reactions are influenced only thermally, but not photochemically, and some reactions influenced by both, but provided that, both products must be different, in a simple way, जब कुछ reactions ऐसे होते हैं, जो कि सिर्फ photochemically influenced होते हैं, और thermally नहीं होते हैं, मैं लेकिन कुछ से होते हैं वो thermally influenced रहते हैं और photo neutron you긴 नहीं होते और इन कुछ reaction's क्या दोनों से influence हो सकते हैं यह हो फोटो chemically भी हो सकते हैं प्रफ्श worse और thermally you influence हो सकते हैं लकिन वन दोनों की product फोटmal। होगा है जबwie reaction this कस्ट reaction this our cycle addition reaction one two one two addition है and then आप देखें तो यह जो reaction है यह सर्फ फोटो केमिकली influence होता है लेकिन thermally नहीं होता अब डील जाल्डा reaction जो हमने पड़ा है उपर देखें तो वह क्या होता है thermally influence होता है लेकिन फोटो केमिकली नहीं होता यह फोटो इसलिए हम्यू लिका हुए और यह जो फॉल्विंग रेक्शन यह जो बिलो है यह reaction इसको कहते है ट्रांस इस ट्रांस रियेजेंट है इसके यहां पर साइकल बनने यह फोटो केमिकल भी हो रहा है और thermally भी हो रहा है लेकिन जब देखें अब ही जब thermally influence होगा जब हीट करेंगे इसे 130 degree centigrade में तो प्राड़क्ट क्या बन रही हमारे पास सिस लेकिन जब और इस दरीके से और भी कुछ है और नेक्स टॉपिक शाएंगे तन वी विल डिस्किस इतने आज के लिए इतने थैंक थैंक्स वर वाचिंग